जैसे आनलाइन कुरान मंगा सकते हैं कि तो कि किस तरीके से आ रहा है किस तरीके से गहर मुस्लिम भी ला सकते हैं उसे अच्छे से रख रहा है कि नहीं मंगाना सही है कि नहीं क्या आनलाइन भेजते हैं लोग कुरान जी आड़ कॉपी भेजते हैं मेरे ख्याल से जो लोग भेजते हैं अगर वो इस तरह से भेजते हैं कि ले जाने वाले को पता होता है कि कुरान है और उसको एहतराम से ले जाता है उसकी बेखुरमती किये बेगार तब तो ठीक है कोई मसला नहीं है लेकिन अगर सामने वाले को कॉरियर कंपनी जो ले जा रहा है उसको पता नहीं है तो खायर है और सामानों की तरह से उसको भी जिस तरह और सामान ले जाते हैं कोरियर वाले सब उपर नीचे यूसरे को रखे रहते हैं बसा उखात उस पर कोई बैट भी सकता है पाउं भी रख सकता है अगर इस तरह से है तो कुरान को कोरियर से नहीं भेजना चाहिए और आपको मगाना भी नहीं चाहिए और जो लोग भेजते हैं आप उनको मना कीजी और उनसे पता कीजी कि भाई आप ये जो कोरियर से भेजते हो क्या पुरान की जो खुर्मत है उसका लिहाज रखा जाता है इसको लाने में अगर नहीं रखा जाता है तो बिली जापय सामत करें